गुम है किसी के प्यार में शो से निकलते ही आईशा सिंग को मिला अपना विराठ रिल लाइफ नहीं रियल लाइफ में आईशा सिंग के प्यार में पागल हो चुके हैं ये प्रोडियूसर के बेटे तो फिर चलिया आपको बताते हैं कि कैसे आईशा सिंग को मिला है अपना लाइफ पार्टनर किसको कर रही है आईशा डेट तो इस वीडियो को कीजिए मैकसिमम लाइक और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए देख तमाशा टीवी का गुमे किसी के प्यार में शो की सबसे फेवरेट और प्यूटिफूल एक्टरेस आईशा सिंग हमेशा सही सूर्खिया बनाती रहती है लेकिन इस बार शो छोड़ने के बाद भी एक ऐसी खबर है जो आईशा सिंग के फैंस को खुश करके रख देगी नील भट और एशरस शर कर रही है कौन है आईशा सिंग का बॉयफरेंड और ये और कोई नहीं गुमे किसी के प्यार में शोके मेकर्स की बेटे या निकिर एसान राजेश सिंग की बात कर रहे हम जो कि आईशा सिंग की बहुत करीबी दोस्त थैं रिसेंटली इनको आईशा सिंग के साथ स्पॉट भी किया गया है और ये पहला मौका नहीं है कई बार आईशा सिंग सेट पर और घूमते हुए नज़र आई है इशान के साथ लेकिन इशान ने पहली बार आईशा सिंग को लेकर बड़े कुलासे कर दिये हैं उन्होंने ये कहा है कि वो बिल्कुल ही आईशा सिंग को डेट कर मैं अपने करियर में आगे बढ़ना चाहती हूँ उसके बाद ही मैं अपने लाइफ में सेटल होना चाहूँगी आईशा सिंग ने दो टू को जवाब दे दिया है कि वो इशान को डेट तो जरूर कर रही है लेकिन फिलाल के लिए वो सिर्फ एक दोस्ती वाला डेट है वैल आप कितना एक्साइटिड हो आईशा सिंग के न्यू पार्टनर के लिए लिखेगा जरूर अपना अपीनियन कमेंट बॉक्स में और इसी तरीके की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब